देखिए साथियों, हम सभी को कोरोना काल की विषम परिस्थितियों में पंचायत चुनाव कराने के लिए जाना पड़ रहा है। हमारी ड्यूटी है तो हमें करनी पड़ेगी। पंचायत चुनाव संपन्न कराने के लिए निम्नलिखित सावधानियों को बरतने, क्योंकि covid 19 चल रहा है। हम सभी मास्क, सैनिटाइजर ये तो अवश्य यूज करें, लेकिन इनके अलावा भी कोई बहुत सारी सावधानियां हैं जिन्हें हमें रखना है, उनका ख्याल रखना है, जिससे जो महामारी चल रही है उसका हम पे कम से कम असर हो या असर ना होने पाए, यही कामना करेंगे हम सबके लिए। तो उनमें से विशेष सावधानियां क्या हैं? मतदान अधिकारी प्रथम ध्यान दें, ये सर्जिकल ग्लव्स अवश्य धारण करें, अवश्य पहने, क्योंकि उन्हें स्याही लगानी है। हो सके तो सभी मतदान कर्मचारी ग्लव्स पहने। मतदान अधिकारी द्वितीय अपनी मेज पर कम से कम दो पेन रखें। जिस पेन से मतदाता को साइन कराना है तो वो पेन बार बार ना छुएं, कुल मिला के उसे छुए ही ना रख दें और अपना पेन किसी दूसरे को यूज करने के लिए बिल्कुल भी ना दें। और जिनसे अंगूठा लगवाना है तो हम चाहेंगे कि मतदान अधिकारी द्वितीय भी ग्लव्स पहने और हर 10 मिनट में या 15 मिनट में सैनिटाइजर का यूज़ करते रहें। बोतल में गर्म पानी रखें, गर्म पानी ही यूज करें। हो सके कुछ गुड़ के टुकड़े जो कोल्हू वाली मिठाई होती है वो ले लें, आधा आधा घंटे में खाते खा सकते हैं। इसके अलावा भी सावधानियाँ, जहाँ तक संभव हो रवानगी का स्थल है वहाँ तक पहुँचने के लिए अपने वाहन का उपयोग करें। अगर फिर भी आप सार्वजनिक वाहन से जाते हैं तो बहुत अधिक सावधानी बरतते हुए जाएं, ज़्यादा भीड़ वाले वाहन में ना जाएं। सर्वाधिक संक्रमण का जो खतरा रहेगा वो रवानगी स्थल पर रहेगा, क्योंकि यहाँ पर एक साथ लगभग 1500 लोगों की भीड़ होगी। यह भीड़ लगभग 9 बजे से 1 बजे तक रहेगी, उसके बाद तो धीरे धीरे कम होगी। देखिए, काम तो सब हो जाना है, लेकिन सामग्री लेने के लिए भीड़ में एक दूसरे के ऊपर बिल्कुल नहीं चढ़े, मतलब धक्का मुक्की ना करें और भीड़ खत्म होने की प्रतीक्षा करें। अपना जो भी बस्ता है, पीठा अधिकारी वगैरह जो भी चुनाव संबंधित सामान है वो तसल्ली से आराम से ले लें, भीड़ खत्म होते ही या दूर दूर रहकर। जब मतदान केंद्र के लिए वाहन में बैठें तो वहां भी पर्याप्त अंतर रखें, वाहन में इकट्ठे होकर ज़्यादा ना बैठें, पास पास ना बैठें। मतदान केंद्र पर स्नान ना करें, हाथ पैर मुंह इत्यादि को साबुन से अच्छी तरह धुल लें और कपड़े बदल लें और जो बाद वाले कपड़े हैं अलग पन्नी में रख दें। मतपत्र पलटने के लिए थूक का प्रयोग बिल्कुल ना करें, किसी भी छोटे पात्र में पानी रख लें। गर्मी का मौसम है, कोल्ड ड्रिंक का बिल्कुल भी यूज़ ना करें, इससे परहेज करें। गर्म पानी, चाय, नींबू पानी पीते रहें, गला बिल्कुल सूखने ना दें। अब आप कहेंगे गर्मी का मौसम है, गर्म पानी पीते रहेंगे। दोस्तों कोरोना चल रहा है, इसलिए हमें ठंडे पानी से परहेज करना है।
मतदान कर्मी भी आपस में फिजिकल डिस्टेंस का पालन करें, दूर दूर बैठें। मतदान के दिन प्रथम और द्वितीय मतदान अधिकारी ग्लव्स का प्रयोग अवश्य करें। हो सके तो सभी कर्मचारी समय समय पर अपने हाथ सैनिटाइजर करते रहें और मेरे ख्याल से सभी को ग्लव्स का यूज करना चाहिए। कम से कम दो घंटे में साबुन से रगड़कर अवश्य हाथ धोएं या सैनिटाइज से अधिक प्रभावी है। हाथ धोना संभव ना हो सके तो मेरी यही राय है, आप सभी ग्लव्स पहन लें। प्रथम मतदान अधिकारी हमेशा सही लगाते समय मतदाता की उंगली को टच बिल्कुल भी ना करें, उसे टेबल पर रखने को बोल दें। द्वितीय मतदान अधिकारी कम से कम दो पेन अतिरिक्त ले जाएं और इन्हें मेज बांधकर बैलेट पेपर के आगे रख दें। मतदाता यदि हस्ताक्षर के लिए पेन मांगे तो उसे उन्हीं पेनों को इशारा कर दें, अपना पेन बिल्कुल भी ना दें और बाद में वो पेन वहीं छोड़ सकते हैं, साथ में लाने की ज़रूरत नहीं है। चाहे काम जितना हो पानी पीते रहें, गला बिल्कुल सूखने ना दें। मुंह में लौंग इलायची भी डाल सकते हैं और जैसा कि बताया गुड़ के छोटे छोटे टुकड़े भी बीच में ले सकते हैं। अब जब मतदान समाप्त हो जाएगा उसके बाद जमा करते समय जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, सामान है, जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें, भीड़ में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब भीड़ कम हो जाए तब आसानी से जमा कर देंगे। घर तो पहुंच ही जाना है सभी को। घर वापस आने पर कम से कम दो दिन खुद को सबसे अलग रखें और हो सके तो 45 वर्ष से अधिक आयु के जितने भी कर्मचारी हैं वो अपना वैक्सीनेशन अवश्य करवा लें। तो ये थी कुछ सावधानियाँ जो हम चाहेंगे, आशा करते हैं आप ज़रूर बरतेंगे। हम सभी आपके स्वास्थ्य की, एक अच्छे स्वास्थ्य की कामना करते हैं। आपका जो ड्यूटी लगी है, आपका जो कर्तव्य है, सफलतापूर्वक संपन्न रहे। ARnewsNtech आप सभी के सफल भविष्य और एक अच्छे जीवन की कामना करता है। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.